पामेड इलाके में नक्सलियों और C.R.P.S के जवानों की बीच हुई मुद्भेड में C.R.P.S के कुबरा बटालियन के दो जवान सहीद और छे जवान घाल हुए थे मुद्भेड में घाल हुए C.R.P.S के जवान पौरव पांडू रंग से बात की हमारे समधाता ही महिश्यमारे बीजापूर के पामेड इलाके में हुई नक्सलियों और सुरक्षावलों के बीच मुद्भेड में दो जवान सहीद और साथ जवान घाल हुए थे घाल पांच जवानों का स्री नरन हास्पितल में विलाज चल रहा है पांच जवानों मेंसे तीन के जो इससिती है वो एकडम ठीक है और जो ऑन्न है उनकी इस सिती अभी भी कंबिर बनी हुए है जवान हमारे साथ है प्वार उप कंडुरंग जो उस समय मौझूद वो यह भी उस पूरे मुटिफेड में घायल हुए थे उनसे जाने की कोशिज करेंगे का अखर अगर घटना करम किस पर कारकर था या आप से जानना चाहेंगे कितने बजे सर्चिंग ले आप लोग निकले थे हम तो एक दिन पर चार बजे शाम को निकला था वहां सुबह हमक पर अच्छिंग लेए कि निकले थे सर्चिंग पर क्या कुछ जानकारी मिली थे हैं तो कुछ इमपोर्ट्स नहीं मिला कि आकि वहां पर अचानक क्या ऐसा घटना करम हुआ सर्चिंग लें अशना आप लोग वहां अचानक जो जमा होने के लिए कोशिच कर रहे थे को वो से अलग थी to the only garbage यारहे ही ती पाट्ग में तो अफचाना को हम लागोए प्रपंटी यौह कि परेसिर थे के अश्ण कीबस पाटान इसकी से निşallah गडिए कि एटश जोह दोसुकर में अच्वकरण में नाका तरी मुडबेड में घायल हुए हैं और अभी उनका इलाज यहां पर चल रहा है वह एक्तम बिल्कुल अच्छे तरीके से यह पर स्टेबिल है और उनका इलाज अभी चल रहा है इसके लाबा टोटल साथ जवान घायल हुए थे जिसमें पांच श्री नराज अस्पताल में औ जब किसानों की कोई सुनने को तयार नहीं तो